आयो दैसे जो तस्वीरे मिल रही है वो आप आपको दिखाएंगे क्योंकि आम लोगों के लिए राम मंदर के दर्वाजे खौल दिये गए हैं हार कोई आतोर है रामलला के दर्शन करने के लिए और कितनी भारी संख्या में यहाँ पर लोग खड़े दिखाए देना हैं यह तस्वीर है आप देखें कैसे लोग अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं बारी तादार में लोग मंदर के बीतर भी मौझूद है और यह तो मंद का खाली हुआ करता था लेकिन इस वक्त आप देखिए प्रभू श्यराम के नाम के जंडे लोग और चारों तरफ राम नाम की घुण्ज लेकिन आश्मान से फूलों की बारिश होने से लोगों की खुशी दुगनी होगा मंत्रचार और विदी विधान के साथ शुब महूर्थ में प्रांट प्रिष्ठा के बाद राम लला की पहली जलक सामने आई पांच साल के राम लला का रूप मन मोहक और आखों में बस जाने वाला क्योंकि राम मंदिर के गर्ब ग्रे में सोने और फूलों से सजी 51 इंच की राम लला की मूर्थी बेहद आकरशक नजर आई राम लला के सिर पर सोने का मुकुठ है और गले में हीरे मोतियों का हार राम लला की आँखों में मासूमियत, होटों पर मधुर मुसकान और चेहरे पर गजब का तेज दिखाई देरा कानों में कुंडल सुशोबित हैं, हाथों में स्वन धनुशबान हैं जो मूर्थी को दिव्य और अलोकिक मना रहे हैं इनके अलावा रत्न जडित कमरबंद और पितामबरी बहने हुए राम लला कमल पर आसीन है मतलब राम लला की पहली जलक दिल में बस जाने वाली है प्रतिमा को कुछ इस तरह बनाया गया कि लोग अपनी आखें चाहा कर भी नहटा सकें एक बार राम लला की इस प्रतिमा को देखने के बाद इसे बार बार देखने की लालसा वड़ती जाती है राम लला की प्राण पतिष्ठा के बाद पीम नरेंद्र मोदी ने राम लला की आरती उतारी ये भव्य और दिव्य नजारा मन को महुलेने वाला था और राम लला की प्रतिमा का अलौकिक श्रिंगार देखकर लोगों की आखें खुली की खुली रहे गए मुर्ती में बाल रूप में सौमिता और कोमलता के साथ राजसी वैभव भी है सोने और हीरे जवाराज से राम लला का श्रिंगार किया गया और भव्वता ऐसी की आखें पलकें जपकना तक भूल जाएं पूरा देश मनमोहक मुसकान लिये राम लला के उस दिव्य बाल रूप को निहार रहा है जिसके लिए सदियों तक इंतजार किया गया प्रभुराम का रूप जितना दिव्य है उतना ही भव्य भी राम लला के मस्तक पर हीरे और मानिक के रतनों से तिलक लगाया गया ही बनती है मुकुट के ठीक बीच में सूर्य अंकित है और दाइं बनती है